प्राचीन ग्रीक में डेमोक्रिटस नाम के दार्शनिक ने इसे एटम कहा था। ये ऐसा समय था जब पानी, हवा, मिट्टी और आग को ही लोग तत्व समझते थे। बाद में मानव ने सोने, लोहे, चांदी और पीतल में फर्क करना शुरू कर दिया था। अठारहवीं सदी की शुरुआत में कई और तत्वों का पता चला। उन दिनों इंग्लैंड के महान वैज्ञानिक जॉन डाल्टन मौसम पर काम कर रहे थे। वो हर दिन के तापमान को रिकॉर्ड करते और एक दिन ऐसा करते हुए उनके दिमाग में विचार आया कि पानी हवा के रूप में भी मौजूद रह सकता है, लेकिन अगर ये ठोस अवस्था यानी बर्फ के रूप में रहे तो हवा के साथ नहीं मिल सकता। ये क्यों होता है कि पानी गैसीय, द्रवीय और ठोसीय अवस्था में भी उपलब्ध हो सकता है? इस बात से वो इस निष्कर्ष पर पहुंचे कि सारे पदार्थ छोटे छोटे कणों से बने हैं। गैसीय अवस्था में ये कण आसानी से इधर उधर विचरण कर सकते थे तथा अन्य गैसों से मिल सकते थे। द्रवीय अवस्था में इन कणों का विचरण गैसीय अवस्था की तुलना में कम तथा ठोस अवस्था की तुलना में ज्यादा होता है। ठोस अवस्था में ये कण ना के बराबर विचरण करते हैं। कुछ इसी तरह हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलकर पानी बनाते हैं। इस आधार पर उन्हें लगा कि हर तत्व के परमाणु की प्रकृति अलग अलग होनी चाहिए। डेमोक्रिटस और कणाद की तरह वो भी यही मानते थे कि एटम के और टुकड़े नहीं हो सकते। कुछ वैज्ञानिक जैसे विलियम परोथ और नॉर्मन लोकेयर का मानना था कि एटम अपने से और छोटी इकाई से बना है और उन्होंने इसका आकार उस समय के ज्ञात सबसे छोटे एटम हाइड्रोजन के बराबर बताया था। जब बिजली का आविष्कार हुआ तो वैज्ञानिकों को लगता था कि तारों के अंदर बिजली को ले कौन जाता है। जब लोग दो तारों को एक साथ सटाते हैं तो अक्सर एक चिंगारी सी निकलती। उन्हें लगा कि जब बिजली हवा के संपर्क में आती है तो उसमें से चिंगारी फूटती है। अगर हवा को हटा दिया जाए तो क्या होगा? तब वैज्ञानिकों को विचार आया कि एक ग्लास ट्यूब में इसे परख कर देखते हैं। ग्लास ट्यूब में बिजली प्रवाहित की गई तो ट्यूब के अंदर चमक की एक परत दिखाई दी। उन्हें लगा शायद इसके अंदर हवा रह गई हो।
इसलिए उन्होंने बेहतर ट्यूब बनाई जिसमें हवा ही ना हो। जब इसमें बिजली प्रवाहित की गई तो ट्यूब में अंधेरा था, लेकिन ट्यूब के आखिरी सिरे पर एक हल्की सी चमक दिखाई दे रही थी। इसका मतलब था कि एक अदृश्य किरण थी जो खाली जगहों से गुजर रही थी। पर यह क्यों हो रहा था? क्या यह पॉजिटिव सिरे यानी एनोड से आ रही थी या फिर नेगेटिव सिरे यानी कैथोड की तरफ से आ रही थी? जब एनोड और कैथोड का स्थान बदल दिया गया तब पता चला कि कैथोड से यह निकल रही थी, इसलिए इस किरण का नाम कैथोड रखा गया। पर यह कैथोड किरण थी क्या? क्या सिर्फ रोशनी थी या कण? उस समय वैज्ञानिकों के लिए यह एक बड़ा सवाल था। लेकिन इस पूरी प्रक्रिया में वैज्ञानिकों को यह लगा कि कैथोड में नेगेटिव चार्ज है। कैथोड रे की प्रकृति समझते हुए थॉमसन ने पाया कि ये कण हाइड्रोजन एटम से भी हजार गुना हल्के थे। उन्होंने इस सब एटॉमिक कण को कॉर्पसेल कहा, जिसे बाद में इलेक्ट्रॉन का नाम दिया गया। उस समय वैज्ञानिक ये भी जानना चाहते थे कि क्या कैथोड रेज में मुड़ने की क्षमता है। इस सवाल से जूझते हुए सन अठारह सौ सत्तानवे में जे जे थॉमसन ने अपना प्रसिद्ध कैथोड ट्यूब एक्सपेरिमेंट किया। उन्होंने एक ऐसा उपकरण बनाया जिसमें हवा का दबाव न के बराबर था। ऐसा करने वाले वो पहले व्यक्ति थे। जब उन्होंने बिजली प्रवाहित की तो उन्होंने साफ देखा कि दो चार्ज प्लेटों के बीच कैथोड रे मुड़ी थी। उन्हें विश्वास हो चला था कि ये कण हैं। अब वो दो चीज जानना चाहते थे, कैथोड रे कण का मास यानी द्रव्यमान और इसमें इलेक्ट्रिक चार्ज कितना है। उन्होंने इस ट्यूब में एक मैग्नेटिक क्षेत्र बनाया ताकि एक दिशा में कैथोड रे को मोड़ा जा सके। साथ ही दूसरी दिशा में मोड़ने के लिए उन्होंने एक विद्युत क्षेत्र बनाया। जब दोनों क्षेत्रों का समन्वय हुआ तो कैथोड रे एक सीधी रेखा में चली गई। इससे उन्होंने कैथोड रे के एक इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान और इलेक्ट्रिक चार्ज का पता कर लिया। अब उन्होंने लगभग हर धातु के साथ ये प्रयोग दोहराया। सबके नतीजे एक जैसे थे। इस प्रयोग से उन्हें एक बात समझ आ गई कि ये इलेक्ट्रॉन परमाणु का हिस्सा थे। इस आधार पर थॉमसन ने परमाणु की संरचना से संबंधित अपना मॉडल प्रस्तुत किया, जो एक क्रिसमस केक की तरह था।
इस मॉडल के अनुसार परमाणु एक पॉजिटिव चार्ज वाला गोला था जिसमें इलेक्ट्रॉन क्रिसमस केक में लगे ड्राई फ्रूट्स की तरह थे। इसे प्लम पुडिंग मॉडल भी कहा जाता है। इसे तरबूज के उदाहरण से और भी आसानी से समझा जा सकता है। इसके अनुसार परमाणु में पॉजिटिव चार्ज तरबूज के खाने वाले लाल भाग की तरह बिखरा है, जबकि इलेक्ट्रॉन पॉजिटिव चार्ज वाले गोले में तरबूज के बीज की तरह धंसे हैं। इलेक्ट्रॉन की खोज एक महान उपलब्धि थी जिसने अब तक की उन प्रचलित धारणाओं को गलत साबित कर दिया जहां पदार्थ के सबसे छोटे कण परमाणु से भी छोटे कण की खोज की जा चुकी थी। ये एक ऐसा काल था जब विज्ञान की गुत्थियां एक एक कर सुलझती जा रही थी। जर्मन वैज्ञानिक विल्हम रॉन्टजन ने एक्सरे किरणों की खोज कर ली थी। रॉन्टजन के एक्सरे को जब फ्रांस के वैज्ञानिक हेनरी बेकुडरेल चमकीली चीजों पर परख रहे थे तो उन्हें एक अलग तरह की ही किरण का बोध हुआ जो एक्सरे से बिल्कुल अलग थी। उन्हें बाद में पता चला कि ये चमकीली चीज यूरेनियम थी, जो एक रेडियो एक्टिव तत्व है। उन दिनों मैरी क्यूरी और पियरे क्यूरी भी बेकुडरेल के इस नए प्रयोग को परख रहे थे और जानना चाहते थे कि इस तरह के और कितने तत्व रेडियो एक्टिव हैं। इस प्रक्रिया में उन्होंने पोलोनियम और रेडियम को खोज निकाला। उन दिनों न्यूजीलैंड के वैज्ञानिक अर्नेस्ट रदरफोर्ड थॉम्पसन की प्रयोगशाला में काम कर रहे थे। उनका ध्यान भी रेडियो एक्टिविटी की तरफ गया और उन्होंने इस दिशा में काम करना शुरू कर दिया। किसी तत्व को रेडियो एक्टिविटी तब कहते हैं जब उसमें से खास किस्म की तरंगें या कण निकलते हैं और वो तत्व खुद ही अन्य तत्वों में टूट जाता है। ये तत्व अब तक के ज्ञात सारे तत्वों से भारी है। प्राकृतिक तत्वों में सबसे भारी तत्व यूरेनियम इसी श्रेणी में आता है। सन अठारह सौ अट्ठानवे में अर्नेस्ट रदरफोर्ड ने जब रेडियो एक्टिव तत्व रेडियम की प्रकृति समझने की कोशिश की तो उन्होंने एक चेंबर में रेडियो एक्टिव पदार्थ रखा। चेंबर के दोनों तरफ सामने उन्होंने दो चार्ज प्लेटें रखी, जिनमें से एक का चार्ज पॉजिटिव और दूसरे का चार्ज नेगेटिव था। अब उन्होंने सामने एक फोटोग्राफिक प्लेट लगाई। जब चेंबर से रेडियो एक्टिव कण निकले तो उन्होंने फोटोग्राफिक प्लेट पर तीन धब्बे देखे, जिनमें से दो निशान काफी पास थे और तीसरा निशान उन दोनों से दूर था। अब उन्हें इस बात का अंदाजा हो गया था कि रेडियो एक्टिव चेंबर से तीन प्रकार के कण निकले थे, जिनमें से कुछ कण पॉजिटिव प्लेट की तरफ विचलित हुए, कुछ कण नेगेटिव प्लेट की तरफ मुड़े तथा कुछ सीधे निकल गए।
नेगेटिव प्लेट की तरफ मुड़े कणों को अल्फा कहा गया तथा यह भी बताया गया कि उनमें पॉजिटिव चार्ज होता है। पॉजिटिव प्लेट की तरफ मुड़े कणों को बीटा बताया गया, जिनका चार्ज नेगेटिव था। जो कण सीधे चले गए उन्हें गामा कहा गया और इन कणों की प्रकृति समझाई गई। बीटा कणों में इलेक्ट्रॉन होते हैं। हल्के होने के कारण ये बहुत ही तेज गति से भागते हैं। इन्हें सिर्फ एल्यूमिनियम की पट्टी से रोका जा सकता है। वहीं अल्फा किरणों के बारे में उन्होंने ये कहा कि इसमें पॉजिटिव चार्ज होता है। भारी होने के कारण इनकी गति तेज नहीं होती और इन्हें सिर्फ कागज से रोका जा सकता है। अब तक थॉम्सन के परमाणु का मॉडल सर्वमान्य हो गया था, लेकिन रदरफोर्ड को अक्सर लगता था कि अगर इसमें सिर्फ नेगेटिव चार्ज वाले इलेक्ट्रॉन हैं तो फिर अल्फा किरणों में पॉजिटिव चार्ज कहां से आया। उन्नीस सौ ग्यारह में रदरफोर्ड के सहयोगी हंस गाइगर ने प्रसिद्ध गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट किया। दरअसल अब इस बात का पता चल चुका था कि अल्फा कणों को मात्र एक कागज की सहायता से रोका जा सकता है, इसलिए एक ऐसी चीज की जरूरत थी जो कागज से भी पतली हो तथा जिसे अल्फा कण आंशिक तौर पर पार कर सकें। गीगर का ध्यान सोने की ओर गया। सोना तो बहुत नाजुक होता है तथा इसे किसी भी रूप में ढाला जा सकता है। इसी गुण के कारण सोने की बहुत ही पतली पन्नी बनाई जा सकती है। यही कारण था कि गाइगर ने अपने प्रयोग के लिए गोल्ड फॉइल का इस्तेमाल किया। उन्होंने पॉजिटिव चार्ज वाले अल्फा कणों की एक बीम की बौछार की। उस बीम को उन्होंने फ्लोरोसेंस की एक गोला आकार की स्क्रीन पर छोड़ा। अल्फा कणों की बीम जैसे ही सीधे स्क्रीन से टकराई तो स्क्रीन चमक उठी। अब उन्होंने कणों की बीम के बीच में एक पतली सोने की फॉइल को रखा। रदरफोर्ड ने देखा कि ज्यादातर कण उसी तरह फॉइल के आर पार हो गए, लेकिन कुछ कण फॉइल से टकराकर अपने पथ से विचलित हो गए। उस समय गीगर के साथ उनके बीस वर्षीय शिष्य अर्नेस्ट मार्टसन भी प्रयोगशाला में काम कर रहे थे। उन्हें यह देखने के लिए कहा गया कि क्या अल्फा कण अपने पथ से विचलित हो रहे थे। दो दिन बाद उन्होंने रदरफोर्ड को आकर बताया कि उन्होंने कभी-कभी अल्फा कणों को अपने पथ से विचलित होते देखा है। रदरफोर्ड के लिए यह अविश्वसनीय था। उन्होंने फौरन इसकी तुलना एक गोली से कर दी। ये ठीक वैसा ही है अगर किसी कागज पर गोलियां चलाई जाएं और उनमें से एक वापस आकर आपको लगे, लेकिन ये कण सोने की पन्नी से टकराकर कभी-कभी अपने पथ से विचलित क्यों हो रहे हैं? रदरफोर्ड के गुरु थॉम्सन के प्लम पुडिंग मॉडल को रदरफोर्ड ने भी मान लिया था।
लेकिन अल्फा कणों की वापसी को यह मॉडल व्याख्यायित नहीं कर पा रहा था। रदरफोर्ड इतनी उलझन में पड़ गए कि उन्होंने दिन रात इस प्रयोग को दोहराना शुरू कर दिया। अचानक एक दिन आकर उन्होंने गाइगर से कहा कि उन्हें पता चल गया है कि परमाणु कैसा होता है। उनके अनुसार परमाणुओं के बीच आमतौर पर खाली जगह होती है, लेकिन वहां क्या था कि जिससे टकराकर अल्फा कण वापस जा रहे थे। हालांकि पलटकर वापस आने वाले कणों की संख्या काफी कम थी, लगभग दस हजार में एक। उन्हें बात समझ में आ गई कि परमाणु के बीच में कुछ तो जरूर है। उन्होंने जब बार बार इस एक्सपेरिमेंट को दोहराया तो उन्हें पता चला कि अंदर पॉजिटिव चार्ज वाली कुछ चीज है। उनके अनुसार परमाणु का एक केंद्र है जिसके चारों तरफ इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहे हैं। इसके केंद्र यानी नाभिक या चार्ज पॉजिटिव हैं, जो इलेक्ट्रॉन के नेगेटिव चार्ज के साथ एक संतुलन बनाए रखता है। परमाणु का सारा भार उसके नाभिक में होता है और नाभिक का आकार परमाणु से हजारों गुना छोटा होता है। अगर एक परमाणु का आकार फुटबॉल स्टेडियम जितना है तो उसके नाभिक का आकार स्टेडियम के अंदर रखे फुटबॉल के आकार का होगा। सन उन्नीस सौ तीन में जापान के वैज्ञानिक हंताओ नागाओका पहले ही इस निष्कर्ष पर पहुंच गए थे कि एटम इलेक्ट्रॉन से बना है जो नाभिक के चक्कर लगाता है। तब रदरफोर्ड की खोज में निराली बात क्या थी? रदरफोर्ड ने दरअसल इसे अपने लगातार प्रयोगों से साबित किया था। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह कि उन्होंने ये पता लगाया कि एक परमाणु के अंदर का ज्यादातर हिस्सा खाली होता है, यानी निन्यानवे दशमलव नौ प्रतिशत हिस्सा खाली, और इसके नाभिक से इलेक्ट्रॉन इस तरह बंधे होते हैं मानो कोई चुंबक हो। अब पदार्थ की सबसे छोटी इकाई की गुत्थी सुलझ गई थी, यानी दुनिया की सारी चीजें एक ऐसे न दिखाई देने वाले कण से बनी हैं जिसका अधिकतर हिस्सा खाली होता है। उन्होंने इसका नाम ग्रीक भाषा में प्रोटॉन रख दिया, जिसका मतलब होता है प्रथम। परमाणु के नाभिक की खोज तो हो गई थी, लेकिन क्या नाभिक भी छोटे छोटे कणों से बना है? यह सवाल अभी भी रदरफोर्ड को परेशान कर रहा था। एक बार जब वो नाइट्रोजन गैस के अंदर अल्फा कणों की बौछार कर रहे थे तो उन्होंने वहां अजीब चीज देखी। वहां हाइड्रोजन गैस के एटम का नाभिक था।
ये क्या हो रहा था? क्या सारे तत्वों के एटम में हाइड्रोजन के नाभिक होते हैं? जब उन्होंने ऑक्सीजन गैस पर अल्फा कणों की बौछार की तो वहां भी यही नतीजे मिल रहे थे। सारे तत्वों में हाइड्रोजन के परमाणु के नाभिक क्यों होंगे? ये जरूर कोई मौलिक कण है जो नाभिक में मौजूद रहता है। उन्होंने इसका नाम ग्रीक भाषा में प्रोटॉन रख दिया, जिसका मतलब होता है प्रथम। लेकिन अभी भी एक दुविधा थी, प्रोटॉन के अंदर नाभिक का पूरा भार तो नहीं होता। इस आधार पर उन्होंने तय किया कि पॉजिटिव चार्ज वाले प्रोटॉन नेगेटिव चार्ज वाले इलेक्ट्रॉन आपस में मिलकर कोई न्यूट्रल कण बना ही सकते हैं। वो इस दिशा में आगे काम नहीं कर पाए, लेकिन उन्नीस सौ बत्तीस में रदरफोर्ड के इस विचार को आगे बढ़ाकर जेम्स चैडविक ने परमाणु के तीसरे कण की खोज कर ली, जिसे आज हम न्यूट्रॉन कहते हैं। अब परमाणु के अंदर क्या है पता चल चुका था। परमाणु के अंदर मौजूद इलेक्ट्रॉन उसके नाभिक का चक्कर लगाते हैं।
आवर्त सारणी का सबसे सफल प्रारूप देने में जिस महान व्यक्ति की सबसे अहम भूमिका रही, उसका नाम है दिमित्री मेंडलीव। दिमित्री मेंडलीव ने जब अपना कार्य आरंभ किया तब तक तिरसठ तत्वों का पता चल चुका था। मेंडलीव ने उन तत्वों को उनके परमाणु द्रव्यमान और रासायनिक गुणों में समानता के आधार पर व्यवस्थित करना शुरू किया। इसके लिए उन्होंने तिरसठ कार्ड लिए और हर एक कार्ड पर अलग-अलग तत्व के गुणों को लिखा। जब उन्होंने समान गुणों वाले तत्वों को व्यवस्थित करना शुरू किया तो देखा कि ये तत्व परमाणु द्रव्यमान के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित हो गए। लेकिन कुछ स्थानों पर मेंडलीव ने उच्च परमाणु द्रव्यमान वाले तत्वों को निम्न परमाणु द्रव्यमान वाले तत्व से पहले रखा। क्रम उलटने का उद्देश्य समान गुण वाले तत्वों को एक साथ रखना था। इसी तरह प्रकृति में साथ साथ पाए जाने के कारण जिंक और कैडमियम को एक साथ रखा। कार्ड को व्यवस्थित करते समय मेंडलीव ने यह भी देखा कि समान भौतिक और रासायनिक गुणों वाले विभिन्न तत्व एक निश्चित अंतराल के बाद फिर आ जाते थे। इस बारंबारता को उन्होंने अपनी किताब प्रिंसिपल्स ऑफ केमिस्ट्री में आवर्तता कहा। मेंडलीव ने प्रकृति में प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाले अधिकांश तत्वों को कम भार वाला बताया। मेंडलीव की आवर्त सारणी की सबसे बड़ी उपलब्धि ये रही कि उन्होंने ऐसे तत्वों की भी भविष्यवाणी कर दी थी जिनकी उस समय तक खोज भी नहीं हुई थी।
जब मेंडलीव की आवर्त सारणी प्रकाशित हुई थी, तभी गैलियम, जर्मेनियम और स्कैंडियम के बारे में कोई जानता भी नहीं था। मेंडलीव ने उन तत्वों के लिए खाली स्थान छोड़ दिया था और उन तत्वों के परमाणु भार और रासायनिक गुणों तक की भी भविष्यवाणी कर दी थी। छह साल बाद उनकी भविष्यवाणी सच साबित हुई जब गैलियम की खोज हुई। मेंडलीव की आवर्त सारणी की एक खासियत यह भी थी कि जब नोबेल गैसों का पता चला तो आवर्त सारणी की पिछली व्यवस्था को छेड़े बिना ही इन्हें नए समूह में स्थान मिल गया। लेकिन बाद में मेंडलीव की आवर्त सारणी कुछ कसौटियों पर खरी नहीं उतरी। वे अपनी आवर्त सारणी में हाइड्रोजन को सही स्थान नहीं दे पाए। उन्होंने एल्कली धातुओं और कॉपर, चांदी, सोना जैसी अलग अलग गुणों वाली धातुओं को एक साथ रखा था, जो उनकी आवर्त सारणी की एक कमी थी। मेंडलीव की आवर्त सारणी तैयार होने के काफी समय बाद समस्थानिकों यानी आइसोटोप्स का पता चल पाया था, इसलिए उनकी आवर्त सारणी में आइसोटोप के लिए भी कोई अलग स्थान नहीं था। बहरहाल मेंडलीव की आवर्त सारणी रसायन विज्ञान के क्षेत्र में मील का पत्थर साबित हुई। आवर्त सारणी निर्माण को दिशा देने वाले इस महान वैज्ञानिक के सम्मान में तत्व संख्या एक सौ एक का नाम मेंडलेवियम रखा गया।
आज एटम की खोज ने दुनिया का हुलिया ही बदल दिया है। अब इसी पदार्थ के सबसे छोटे कण के सहारे दुनिया के बड़े बड़े काम हो रहे हैं। एटम का शाब्दिक अर्थ होता है न टूटने वाली चीज, लेकिन रदरफोर्ड ने इसके नाभिक को खोजकर इसका अर्थ ही बदल दिया है।